सब्जेक्ट साइंस क्लास 10 हमारी डेट 1 सप्टेमबर के लिए तुझे लिए शुरू करते हैं आज की वोक्षीट में जो हम अपना चैप्टर था असर स्पेसिस और सॉल्ट उसी को कॉंडियों करेंगे पिछली वोक्षीट में हमने पी एच की बारे में कुछ चीज़े सीख होता है जिससे यहां है अपका HCl to NaOH क्या बनता है NCl-H2 उसकी बाद है अगर अपका strong acid हो लेकिन week-base यहां पे तोनों strong थे strong acid था strong base था तो neutral salt बना अब acid strong week-base है जो strong acid है तो acidic salt बनेगा ठीके ना जिसले for example, HCl plus NH4OH, NH4Cl plus H2, यहां पर पर पह है वह 7 से कम हो जाएगा, उसके बाद है, strong base और weak acid, अब की बाद strong क्या है, तो basic salt work की बाद बनेगा, ठीक है, जिसे 2 NaOH plus H2CO3, क्या बन जाएगा, Na2CO3 plus 2 H2, जो पह है, ग्रेटर देन 7 होता है, ठीक है, आप देखो, rock salt क्या होता है, salt in its natural form as a crystalline mineral is known as rock salt, जैसे NaCl है, अगर कोई भी salt हो, उसको उसके natural form में ही छोड़ दे, जैसे वो crystalline mineral की form में ही अगर छोड़ दे, तो वो rock salt होता है, जैसे NaCl है, ठीक है, 4th is washing soda, Na2CO3 into 10H2O, अब जो हमारे पास sodium hydroxide है, NaOH है, जब भी हम electricity पास कराते हैं, NaCl की किसी NaCl में से, जिसको हम brine बोलते हैं, एकोई solution होता है, जो NaCl का उसको brine बोलते हैं, तो वो क्या बनाता है, NaOH बनाता है, जिसको हम chloralkali process बोलते हैं, ठीक है, जैसे यहां पर 2 NaCl है, H2 के साथ मिलकर क्या बनाता है, 2 NaOH प्लस Cl2 प्लस H2, यहां पर anode side, जो chlorine gas है, anode side होती है, यहां और cathode side कुन सी होती है, H2 gas, यह ध्यान रखना है, anode side, chlorine और cathode side, क्या होगी, H2, ठीक है, तो near cathode, cathode के पास NaOH solution है, वो बनेगा, फोर्म होगा, यूज़ क्या है, इनके, देखो जो H2 है, H2 को में यूज़ करते है, fuels में, margarine में, artificial बटर होता है, इस समय, Cl2 water treatment में आपने देखा होगा, डेली में तो जितने भी आपके bottles आती है, पानी आता है, उसमें chlorine डला होता है, water treatment में काम करता है, PMC और CFC में भी help करता है, HCL क्या होता है, cleaning, steels, medicines, medicines, जो बर्तर पे गयरा, steel पे गयरा, उनको साफ करने में मदद करता है, HCL, और NEOH क्या होगा, digressing metals, soaps and paper making, यह जो paper making है, जो साबून है या फिर कागस बनते हैं, यह सब कैस किस की होता है, NEOH से होता है, तो जिसके वज़े से इसके बहुत harmful effect भी है, आगे है, CL2 plus N NEOH, क्या बनता है, bleach बनता है, जिसमें एक household bleaches और bleaching fabrics भूंगे, ठीक है, चल लिए, अब हम चलते हैं हमारी next part पर आज की worksheet पर, तो आज की worksheet में आपकी सिर्फ यह 5 questions है, 1 by 1 N को solve करते हैं, 1st question है आपका, what is chloralkali process, why is it called, यह जो chloralkali process है, क्या है, और इसको इस तरीके से हम क्यों कहते हैं, तो जब भी electricity pass होती है, क्योंकि सोल्यूशन में सी sodium chloride के, तो वो decompose करती है, sodium hydroxide बनाने के लिए, तो जो यह process है, इसको chloralkali process बोलते हैं, इसलिए बोलते है, because the products formed in this reaction are chlorine and sodium hydroxide, क्योंकि जो इस reaction के लिए, जो products बनते हैं, क्या है, chlorine है, sodium hydroxide, ठीक है, तो यह हो गया आपका question no.1, छोटा सांसर है, बिल्कुल दो दिन नाइन का, ठीक है, next question no.2 है, what is brine solution, solution, brine solution क्या होता है, ठीको brine solution कुछ नहीं है, aqueous solution होता है sodium chloride का, उसी को क्या बोलते है, brine solution बोलते है, ठीक है, na, aqueous solution होता है कि इसका sodium chloride का, ठीक है, next question no.3, third question is, which gas is liberated at anode during chloralkali process, given a two uses of that, कौन सी gas निकली थी anode side, अभी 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 निकलिया था chlorine gas liberate होई थी anode की side, water treatment, पानी को साफ करने में, PVC में और CFC में, यह तीन uses हमने लिखने हैं, दो ही लिखने थे, लेकिन तीन में लिखवा दी है, chlorine gas के uses, ठीक है, यह हो गया आपका question no.3, आगे बढ़ते है question no.4 पे, एक मिनिट, चलिए, so question no.4 है, आपका name the chemical used in soap and paper making, वो chemical जो कम साबून बनाने में मदद करता है, वो क्या होता है, sodium hydroxide is used in soap and paper making, साबून और paper बनाने के लिए इसकी help मिलती है, ठीक है, राइट, इस chemical formula, chemical formula लिखने है, क्या होते है, chemical formula and the OH होता है, simple, यह होगे आपका question no.4 complete, now last question of our worksheet, question no.5, write any two uses of H2 gas and hydrochloric acid, तो दो uses लिखने हैं, आपकी 2 hydrogen की 2 hydrochloric acid के, hydrogen को लिखेंगे, तो hydrogenic gas है, जो fuels या फिर मरकराइन गारा में use होती है, artificial water में, जबकि जो hydrochloric acid है, वो cleanliness, cleaning steels and medicines में help करती है, ठीक है, यह होगे question no.5, तो यह 5 questions थी हैं जबके worksheet में given थे, I hope आप questions समझ में आ गए है, कोई भी doubt है किसी भी question में, तो comment section में आप में से पूछ सकते हैं, lecture अच्छा लगे, तो चानल को subscribe कर सकते हैं, वीडियो को like कर सकते हैं, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, ने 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 वीडियो में तिल देन, तेक क्या, बबाई